दोस्तों आपने हाले में न्यूज में ये बात जरूर सुनी होगी कि सरकार अब BH सीरीज के नंबर प्लेट ला रही है गाड़ी वहान विकल के लिए अब BH रिजिस्टेशन सीरीज आ रही है BH स्टेंड फोर यहाँ पर भारत से हैं यानि कि BH का मतलब ही शोट लिया गया है BH, A, R, A, T भारत से simply उस तरह से जैसे दुस्तों RTO के अलग-लग स्टेट के कोड होते हैं अलग-लग राज्यों के for example यहाँ पर आप देख सकते हैं आंद्रपरदेश का AP, महराष्टर का MH उसी तरह से राजस्तान का RJ, Gova, GA, Gujarat, G, J यह अलग-लग स्टेट के जो कोड होते हैं जो गाड़ी की नंबर प्लेट के पहले हमारी जो मेन नंबर होते हैं चार डीजित के नुमेरिकल उससे पहले लगा जाते हैं यह यह कह सकते हैं कि गाड़ी की नंबर प्लेट में जो सबसे पहले कोड होता हैं अब गाड़ी की नंबर प्लेट के आगे किसी भी तरह का स्टेट कोड नहीं बलकि सीधा भारत के लिए लिखा हुआँ होगा अब आपके मन में कई तरह के सवाल आ रहे होंगे कि क्या आपको भी नए साल 2022 में आपके गाड़ी की नंबर प्लेट को चेंज करवना पड़ेगा क्या सभी लोगों को बी एच सीरीज की नंबर प्लेट लेना कंपलसरी यानि की अनिवारी होगा क्या इसके लिए कोई जुर्मना लगेगा या आप ये बी एच वारी नंबर प्लेट लेते हो तो इसके लिए क्या पैसे देने पड़ेंगे आटियो को या किन परिस्तिती में आपको बी एच सीरीज वाली ही नंबर प्लेट लेकर के गाड़ी पर लगानी होगी और आखिर सरकार ने बीएच सीरीज नंबर प्लेट निक गुम सकते हैं, आपको कोई भी RTO, ट्रेफिक पुलीस वगरा नहीं रोकेगा, ना ही नॉर्मल पुलीस आपकी गाड़ी की नंबर प्लेट को लेकर कभी आपको रोकेगी, टोकेगी, अगर आपकी गाड़ी पर BH सिरीज नंबर प्लेट लगी हुई है, जिसमें कहा गया है, कि वाहन मालिकों को एक राज्य से दूसरे राज्य में जाने के लिए, इस पंजिकरन चिन्न के लिए किसी नए रेजिस्ट्रेशन मार्क के असाइन्मेंट की आवशक्ता नहीं होगी, ठीक है, अब आब ये तो समझ गयें कि पूरे ओल इंडिया पर्मिट के लिए, जैसे कई सारे लोडिंग विकल्स के लिए लिया जाता है, AIP ओल इंडिया पर्मिट, फिर उनको भारत में किसी भी स्टेट में गुमने की जज़ज़त होती है, उसी तरह से आप अपनी कार वाहन पर्सनल गाड़ी विकल के लिए भी ले पाएंगे, लेकिन अब सवाल ये कि सरकार किल लोगों को बीए सीरीज रेश्टेशन मार्क वाली नमबर प्लेट देगी या कौन-कौन लोग इसके लिए अपलाई कर सकते हैं, अब इस सीरीज के नमबर प्लेट का सीधा फाइदा उन लोगों को मिलेगा, जिनका ट्रांसपर किसी अन्य राजी में होता रहता हैं, यानि कि जो कोई ऐसी बड़ी पोश्ट पर नोकरी कर रहे हैं, जैसे ज़्यादतर जिल्ला कलेक्टर हो गया, छह साथ मैने किसी एक डिस्ट्रिक में रहते हैं, फिर उन्हें दूसरे राजे में दूसरे डिस्ट्रिक में भी भेज दिया जाता हैं, कई बार, और भी इस तरह की कई सारी पोश्ट हैं, तो मैंने आपको फर एक्जामपल उदारन के लिए एक पोश्ट बताई, ऐसे कई लोग भाग भी हैं, जिनका अक्षर इस तरह का काम पढ़ता रहता हैं, कि आज इस राजे में, कल उस राजे में, परसू उस राजे में, तो उन लोगों को बार बार, स्टेट RTO रेजिस्टेशन चेंज करवाने की नोपत नहीं पड़े, इसके लिए, बिये सीरीज वाला नंबर प्लेट आप रेजिस्टेशन करवा लोगे, तो उन लोगों को दूसरे राजे में भी इसे बदलने की आवश्यक्ता नहीं पड़ेगे, अब कौन लोग इसके लिए eligible होंगे, कौन इसके लिए apply कर पाएंगे, तो सबसे पहले तो इसके लिए आपको एक eligibility test पास करना होगा, जिसके लिए क्या-क्या requirement रहेगी, तो आपको बता दू, इसके लिए आप RTO के official portal से online नहीं apply कर सकते हैं, लेकिन आप apply उसी condition में कर पाएंगे अगर आपके भी job कुछ इस तरह की हैं जिसमें आपको बार-बार अलग-अलग राजियों में जाने की जरुरत पड़ती हैं सरकार को आपको ये प्रूब करना पड़ेगा कि हां मेरी जोब मेरी ड्यूटी आपका काम कुछ इस तरह का कि आपको बार-बार अलग-अलग स्टेट में जाना पड़ता हैं तब आप आप RTO के जरिए इस तरह की नंबर प्लेट के लिए apply कर पाऊगे कौन-कौन लोग इसका फाइदा ले सकता हैं तो मंत्राले ने कहा कि B.H.C.D. का रजिटेशन स्वेचिक आदार पर होगा है यानि कि जो चाहे वो ले सकता है लेकिन इसके तायत खास करके रक्षा कर्मचारी, केंदर सरकार, राजी सरकार के कर्मचारी, केंद्रीय या आपकी कंपनी के ओफिस अगर चाहर अलगलग स्टेट में तो भी आप B.H.C.D. जो याली नंबर प्लेट ले पाएंगे, कोई दिक्कत नहीं, एसा कोई जरूरी नहीं कि इसको क्यावल गवर्मेंट एंप्लोई ही ले पाया, समझे रहो ना, कोई भी आम आदमी प्राइव युडे पैचार पतर दिखाने होंगे, अच्छा भारत सीरीज के लिए रोट टेक्स कैसे लिया जाएगा, तो वहन के लिए भारत सीरीज लेते समय दो साल का रोट टेक्स का भुगतान करना होगा, इसके बाद हर दो साल में रोट टेक्स का भुगतान आपस लिया जाएग रेजिस्ट्रेशन की तारिक से 14 साल के बाद, टेक्स हर साल लगेगा, आलांकि इसकी दर आधी होगी, 10 लाक रुपे से कम कीमत वाले वाहनों पर 8 परतिशत का टेक्स लगेगा, वहीं 10 से 20 लाक रुपे की बीच के कीमत वाले वाहनों पर 10 परतिशत टेक्स लगेगा, और 20 ल के लिए जरूरी होगा तो इन सब का अंसर नो है यानि कि किसी को भी जरूरी कंपलसरी अनिवारे लेना ऐसा कोई भी जरूरी नियम सरकार के तरब से नहीं है ठीक है मैंने आपको समझा दिया क्लियर ली कि एसे लोग जिनका चार या चार सेधिक राजियो में बिजनिस फिला हुआ है या जाते आते रहते हैं काम पढ़ता रहता है तो वे सिंप्ली इस नंबर प्लेट के लिए अपलाई कर पाएंगे और बाकि जो आटियो का खर्चा होगा व पर और हाँ आप हमारे चैनल डीलस न्यूज को सब्सक्राइब करके बेल आइकोन भी जरूर दबा देना ताहिए आपको रोजाना के ताज़ा अपडेट्स और काम की कबरें तुरंत आपके मोबाईल पर मिलती रहेगी तेंक्यू टेकर गुडबाई जय हिंद जय बारत व देमात्रम